नमस्कार दोस्तों, मैं हूं vinit और स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस video में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं Amazing Photo Editing. तो video को पूरा देखिएगा, video कमाल का होने वाला है। और ये वाला photo देख लीजिए, कुछ इस टाइप का photo editing मैं सिखाऊंगा और ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। और इस टाइप का photo अगर आप editing करते हैं तो बहुत ही कमाल का लोगों का रिस्पांस मिलेगा और बहुत ही अच्छा ये क्वालिटी में दिख भी रहा है, ठीक है। तो इस तरीके का photo editing सीखने के लिए मेरे इस video को शुरू से लेकर आज तक जरूर देखिएगा, स्किप मत करेंगे। एक चीज़ बोल दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नया हो, पहली बार आए हो, तो इस video के नीचे में रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको क्लिक करके बेल का घंटे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑल क्लिक करके रखें, क्योंकि मेरे इस चैनल पर कंटिन्यू दो तीन video आते रहता है, तो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेगा। दोस्तों अब हम आ गए अपना स्मार्टफोन में, आप ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन करना है, ठीक है। तो मैं पिक्सार्ट एप्लीकेशन अपना ओपन कर रहा हूँ। इस तरीके से आप ध्यान से देखते रहिएगा, बहुत ही कमाल से बताऊँगा और सबसे आसान ट्रिक बताऊंगा कि कैसे इसको बनाना है, ठीक है। सबसे पहले ये प्लस वाला को क्लिक कर लेंगे। क्लिक कर लेने के बाद आपका गैलरी कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है दोस्तों, ठीक है। आपको उस photo को लेके आना है जो बैकग्राउंड वाला जो photo है दोस्तों, ठीक है। तो उस photo को लेके आएंगे सबसे पहले, ठीक है दोस्तों। तो ये वाला photo के ऊपर हम लोग editing करेंगे। ये वाला जो देख लीजिए, ये जो आप photo देख रहे हैं, ये इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक बोतल वाला जो photo है वो लेके आना है, ठीक है। तो photo क्लिक करेंगे, कैसे मोबाइल को टेढ़ा करके, मोबाइल को उल्टा करके photo एक ले लेंगे। कैसा photo लेना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो उस photo को पहले यहाँ पे हम लोग ऐड करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए ऐड photo पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फिर से आपका गैलरी ओपन होता है। आपको उस photo को भी लेके आना है जो photo आप क्लिक किए हुए हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये वाला photo, ये photo मैं ऐड कर देता हूँ यहाँ से, सिंपल है, देख लीजिए कुछ इस तरीक़ा से इस photo को लेके आना है, ठीक है। अब इसका आपको पीएनजी बनाना है, तो मैं पीएनजी बनाता हूँ आपको बता के। ये photo जिसे आप लेके आए हैं, सिलेक्शन किए हैं, इसके बाद से आपको क्या काम है दोस्तों, यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा होगा, देखेंगे ऊपर में यहाँ पे एक इरेज का ऑप्शन मिल रहा है, तो इरेज पे क्लिक करेंगे और इसको ऐसे ऐसे करके आप इरेज करेंगे। देखिए मैं जैसे कर रहा हूँ ऐसे फटाफट आप करेंगे, आप भी पूरा करेंगे, ये मैं फास्ट कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है।
अब देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको पीएनजी को क्रिएट कर लेना, यहाँ से ओके करते हैं दोस्तों, ठीक है। अब आपका देख लीजिए ये पीएनजी बहुत ही कमाल का, बहुत ही अच्छा से बन गया। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसको एडजस्ट कर लेंगे, छोटा बड़ा करके आपको जितना अच्छा लगता है उतना अच्छा करके यहाँ पे रोड पे सिंपल सा आप रख देंगे यहाँ पे, ठीक है। रोड पे एकदम रख देंगे आसानी से। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे इसको ओके कर देंगे, ठीक है, डन कर देंगे। अब आपको यहाँ पे किसी मॉडल को बैठाना है तो उसका भी Photo आप लेके आएंगे और उसका भी पीएनजी निकाल लेंगे। मैं पहले से पीएनजी निकाल रहा हूँ। पीएनजी के लिए एक स्पेशल video मेरे चैनल पे है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ और आई बटन पे दे दिया हूँ। तो कैसे आप किसी भी Photo का पीएनजी निकाल सकते हैं उसके लिए आप जाकर video देख लेंगे तो कोई भी Photo का पीएनजी निकालना सीख जाएंगे, ठीक है। अब उस पीएनजी को हम लोग ऐड करेंगे उस, तो उसके लिए जाएंगे यहाँ पे ऐड Photo पे। ऐड Photo पे जाने के बाद उस जो मॉडल का जो Photo होता है उस Photo को लेके आ जाएंगे दोस्तों, सिंपल सा, ठीक है। ठीक है, तो ये वाला Photo मैं ऐड कर लेता हूँ। ये वाला मॉडल का Photo है जो मैं ऐड कर लिया और यहाँ पे सिंपल सा आप इस तरीके से ऐसे करके बैठा सकते हैं, ठीक है। आप इसको छोटा बड़ा लंबा लंबा चौड़ा भी कुछ करना चाहते हैं, कुछ छोटा करना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं, यहाँ पे ले जाके एकदम बोतल के ऊपर बैठा देना है। और आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे एक बार इरेजर वाला पे क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है आपको रीस्टोर का, रीस्टोर पे क्लिक कर लेंगे और इसका कैपेसिटी जो ऑपोसिटी जो कम कर देंगे, हार्डनेस भी थोड़ा सा कम करेंगे। और यहाँ पे साइड साइड में दोस्तों इस तरीके से आप जहाँ जहाँ ये bottle को टच किया है वहाँ वहाँ कुछ इस तरीके से आप कर देंगे तो लगेगा नहीं, ऐसा लगेगा कि एकदम बोतल के साथ ही अटैच्ड है, editing नहीं किया हुआ है, ऐसा आपको लगेगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से साइड साइड से साइड साइड से बिल्कुल आसानी से कर दीजिएगा ताकि ये बहुत ही कमाल का लगेगा। अब इसके बाद से एक और पॉइंट बताता हूँ जो बहुत ही कमाल का है। अगर आप इसमें लाइट भी देना चाहते हैं, इस Photo में भी कुछ लाइटिंग एक्स्ट्रा बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए सिंपल से आप या, ये वाला काम हो गया मेरा, यहाँ से हम ओके कर देते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, मान लीजिए इसको लाइटिंग आपको बढ़ाना है तो आप क्या करेंगे, टूल्स पे जाएंगे और यहाँ पे कर्व्स वाला ऑप्शन को ले लेंगे, इसको यहाँ पे थोड़ा सा लाइटिंग को आप बढ़ा लेंगे, ठीक है। लाइटिंग बढ़ा के ये इरेजर वाला को क्लिक करके बाकी का जो ऑप्शन, बाकी का जो जगह है सभी को इरेजर से ऐसे इरेज कर देंगे। जैसे लाइटिंग हम जो बढ़ाए हैं उसको हम लोग यहाँ से इरेज कर लेंगे, सिर्फ मॉडल का और बोतल का Photo छोड़ देंगे, वहाँ पे लेके हम लोग इरेज नहीं करेंगे, ठीक है। बाकी सब ऐसे ऐसे करके आप इरेज कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए ये Photo आपका बहुत ही कमाल का अब लगने लगेगा।
एकदम प्रोफेशनल और जैसे आप करना चाहते हैं, देखिए एकदम प्रोफेशनल लुक लग रहा है, बहुत ही कमाल का लग रहा है। यहाँ से आप इसको सिंपल सा ओके कर देंगे, ठीक है। इसको यहाँ से ओके कर देते हैं, देखिए कितना कमाल का लगने लगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप बहुत ही आसानी से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे। अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching, love you.